एसएससी ने निकाली 3805 पदों पर भर्ती, चार चरणों से गुजरना होगा अभ्यर्थियों को, पहला और दूसरा चरण ऑनलाइन होगा।
एसएससी ने निकाली 3805 पदों पर भर्ती, चार चरणों से गुजरना होगा अभ्यर्थियों को। पहला और दूसरा चरण ऑनलाइन होगा। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी ने संयुक्त स्नातक स्तर 2017 परीक्षा के लिए आवेदन मांगे हैं। इस भर्ती प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को चार चरणों से गुजरना पड़ता है। एसएससी ने संभावित 3805 पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। आवेदन 16 जून की शाम 5 बजे तक किए जा सकेंगे। इस भर्ती से 35 तरह के पदों पर भर्ती होगी। अभ्यर्थियों को स्किल टेस्ट के लिए तब बुलाया जाएगा जब उनके पास स्नातक की डिग्री एक अगस्त 2017 सेकंड पहले जाएगी। प्रारंभिक चरण द्वितीय चरण की परीक्षा ऑनलाइन होगी। प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तिथि 1 अगस्त से 20 अगस्त तक है। यह परीक्षा तीन पारियों में होगी, जबकि द्वितीय चरण की परीक्षा 10-11 नवंबर को होगी। तीसरा चरण पेन पेपर मोड पर होगा। पेपर वर्णनात्मक सवालों को लेकर होगा। यह परीक्षा 21 जनवरी 2018 को होगी। इसी तरह अंतिम चरण में टाइपिंग स्किल टेस्ट फरवरी 2018 में संभावित है। 35 तरह के पद भरे जाएंगे। इस भर्ती से एक स्पिट अरुण ढाका जयपुर। अंतिम चरण स्किल टेस्ट फरवरी में होगा। जो अभ्यर्थी प्रारंभिक द्वितीय तृतीय चरण की निर्धारित कट ऑफ को पार कर लेंगे, उनको टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए तथा डीवी के लिए बुलाया जाता है। सीपीटी के अंतर्गत टाइपिंग 2000 कीवर्ड 15 मिनट में तथा एक्सेल शीट पावर पॉइंट के प्रश्न पूछे जाते हैं, जबकि टेस्ट के लिए जो कि कर सहायक के पद के लिए होती है, उसमें 15 मिनट में 2000 वर्ड टाइप करने होते हैं। स्किल टेस्ट फरवरी 2018 में संभावित है। यह सभी चरणों से गुजरने के बाद एसएससी फाइनल रिजल्ट घोषित करती है। तीसरा चरण 33% अंक लाने जरूरी। जाओ अभ्यर्थी प्रारंभिक मुख्य परीक्षा के मिलाकर कट ऑफ को पास कर लेंगे, उन्हें इस चरण की परीक्षा में शामिल किया जाएगा। इसमें 100 अंकों का पेन पेपर मोड पर आधारित पेपर होगा। 60 मिनट का वक्त मिलेगा। जनवरी 2018 में संभावित परीक्षा होगी। यह पेपर साक्षात्कार को खत्म करने के बाद।
जोड़ा गया है। इस पेपर के अंक की फाइनल मेरिट में जुड़ते हैं। इसमें 33 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। इस पेपर में निबंध, पत्र लेखन, संक्षिप्तीकरण के सवाल पूछे जाते हैं। इस पेपर में अधिकांश सामाजिक मुद्दों से प्रश्न पूछे जाते हैं। रीजनिंग 50 अंकों के 25 सवाल आएंगे। इस विषय में 50 अंक हासिल किए जा सकते हैं। पिछले कुछ सालों के पेपरों के आधार पर तैयारी करनी चाहिए। विशेषज्ञों का कहना है कि मुख्य परीक्षा में 200 अंकों का अंग्रेजी विषय का प्रश्न पत्र होगा। इसमें 200 प्रश्न होंगे। मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए आपको वक्त भी मिलेगा, क्योंकि यह ऑनलाइन अक्टूबर में संभावित है। इसकी तैयारी के लिए मुख्यतः कुछ बातों पर ध्यान देना होगा। इस प्रश्न पत्र में प्रारंभिक परीक्षा में आने वाले प्रश्नों के अलावा भी कुछ और भागों से प्रश्न भी होंगे। 25 ऋण 27 सवाल इनडायरेक्ट डायरेक्ट से, 22 ऋण 23 सवाल एक्टिव पैसिव वॉइस के होंगे, 45 ऋण 50 प्रश्न पैसेज पर आधारित होंगे, 20 सवाल पी क्यू आर एस के देखने को मिलेंगे। गणित मुख्य परीक्षा में अंग्रेजी के साथ 200 अंकों का गणित का भी पेपर होगा। इस पेपर में 100 सवाल आएंगे। इस भाग में अभ्यर्थियों को 180 सेकंड अधिक स्कोर करने के लिए रणनीति बनाकर तैयारी करनी चाहिए। बेसिक के साथ साथ शॉर्ट ट्रिक फॉर्मूलों पर भी पकड़ होनी चाहिए। इस भाग में मुख्यतः संख्या पद्धति से सरलीकरण, भिन्न, वर्गमूल, घनमूल, घातांक, करणी, प्रतिशत बट्टा, लाभ हानि, औसत, अनुपात, समानुपात, मिश्रण, आयु, काम समय, पाइप टंकी, चाल समय, दूरी, बीजगणित, श्रृंखला, त्रिकोणमिति आदि से सौ सवाल आएंगे। इस चरण में 200 अंकों के सवाल पूछे जाएंगे। परीक्षा 1 से 20 अगस्त तक संभावित है। इसमें कुल 100 प्रश्न होंगे। 60 मिनट का वक्त मिलेगा। रीजनिंग, मैथ्स, सामान्य ज्ञान और अंग्रेजी से 25 ऋण 25 सवाल 50 अंक के होंगे। सामान्य ज्ञान इस भाग में 50 अंकों के 25 सवाल आएंगे। प्रत्येक प्रश्न को सही करने पर दो अंक मिलेंगे, गलत करने पर नेगेटिव मार्किंग भी होगी। छह महीनों की समसामयिक घटनाओं के बारे में पढ़ाई करें। साथ ही भारत विश्व का भूगोल, भारतीय इतिहास, अर्थव्यवस्था, राजनीति विज्ञान और खेलकूद के बारे में पढ़ना ना भूलें। इस भाग में महत्वपूर्ण सवाल सामान्य विज्ञान से पूछे जाते हैं। जीव विज्ञान, प्राणी विज्ञान पर ज्यादा जोर दें। गणित स्कोरिंग है। अभ्यर्थियों को शॉर्टकट फॉर्मूले पर पकड़ होनी चाहिए, क्योंकि कुछ सवालों में यह चीजें समय बचाने में अहम रोल रखती है। संख्या पद्धति, लाभ हानि, सरलीकरण, ब्याज, प्रतिशतता, त्रिकोणमिति, ज्यामिति, साझेदारी, समय और कार्य, समय दूरी, वर्गमूल, घनमूल, औसत, पाई चार्ट आदि भागों से प्रश्न पूछे जाते हैं। अंग्रेजी।
पच्चीस सवाल पूछे जाएंगे। छोटे सवालों से शुरुआत करें, पैसेज को अंत के लिए छोड़ दें। इस भाग में अभ्यर्थी कम समय में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इस भाग में तीन सवाल त्रुटि से, तीन सेंटेंस अरेंजमेंट के, तीन सवाल वन वर्ड के, तीन मुहावरे, पांच सवाल पैसेज से, तीन खाली स्थान पूर्ति, दो विलोम शब्द, एक स्पेलिंग त्रुटि से आते हैं।